जय हिंद साथियों, आप सभी लोगों का Dhanesh GS में आप सबका स्वागत है। आइए हम समझते हैं कि क्यों ईरान देश को लेकर दुनिया भर में क्यों इतना ज़्यादा चर्चा हो रहा है। उसके बाद से जानेंगे कि ईरान के राष्ट्रपति का मृत्यु कैसे हो गया। उसके बाद से जानेंगे कि ईरान से संबंधित कौन-कौन से क्वेश्चन हमारे आने वाले एग्जामों जैसे कि Uttar Pradesh police constable exam, उसके बाद से आर ओ ए आर ओ और उत्तर प्रदेश पी सी एस में कौन-कौन से क्वेश्चन ईरान से संबंधित आ सकते हैं। इन सभी चीज़ों के बारे में हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। आइए अब हम समझते हैं कि क्यों ईरान देश को लेकर दुनिया भर में क्यों इतना ज़्यादा चर्चा हो रहा है। इस दुनिया भर में ईरान देश को लेकर इसलिए इतना ज़्यादा चर्चा हो रहा है क्योंकि ईरान के जो राष्ट्रपति थे जिनका नाम है मोहम्मद इब्राहिम शहीदी और उनके विदेश मंत्री सहित कुल नौ लोगों की मृत्यु एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में हो गई है। यह घटना ईरान और अजरबैजान के सीमा के पास तबरीज नामक शहर के पास हुआ है। यह घटना जहां पर हुआ है उस स्थान को इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद का गढ़ माना जाता है। साथ ही यह भी दावा किया जा रहा है कि यह घटना मौसम खराब होने के कारण भी। आइए अब हम समझते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन ईरान से संबंधित हमारे आने वाले एग्जामों में आ सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यह आ सकता है कि ईरान के किस राष्ट्रपति की मृत्यु हेलीकॉप्टर दुर्घटना में हो गई है, तो उस राष्ट्रपति का नाम है मोहम्मद इब्राहिम रईसी। उसके बाद से क्वेश्चन यह भी आ सकता है कि ईरान के किस विदेश मंत्री की हाल ही में मृत्यु हुआ है, तो उनका नाम है हुसैन अमीराब्दुल्लाहियान। ईरान की जो मुद्रा है उसका नाम है ईरानी रियाल और वहाँ की जो राजधानी है उसका नाम है तेहरान। उसके बाद से यह भी क्वेश्चन आ सकता है कि ईरान कितने देशों के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है। उसके बाद से यह भी क्वेश्चन आ सकता है कि ईरान की मुद्रा क्या है और उसकी राजधानी क्या है। ईरान कुल तेरह देशों के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है, जिसमें से सात देशों के साथ वह स्थलीय सीमा बनाता है और छह देशों के साथ वह जलीय सीमा बनाता है। आइए अब हम जानते हैं कि कौन-कौन से वह सात देश हैं जिनसे वह स्थलीय सीमा बनाता है। इराक, तुर्की, अजरबैजान, आर्मेनिया, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान। इन सभी देशों के साथ वह स्थलीय सीमा बनाता है। और Kuwait, Saudi Arab, Bahrain, Qatar, Oman, संयुक्त अरब अमीरात के साथ यह जलीय सीमा बनाता है। साथ ही ईरान देश कैस्पियन सागर और फारस की खाड़ी से भी अपने सीमा को साझा करता है। आइए अब हम समझते हैं कि ईरान के सबसे प्रमुख बंदरगाह कौन सा है जिसके माध्यम से भारत और ईरान के बीच व्यापार होता है, तो उस बंदरगाह का नाम है चाबहार बंदरगाह। आइए अब हम समझते हैं कि ईरान की कौन सी प्रमुख नदियां हैं जो अपने जल को फारस के खाड़ी में गिराती हैं। डेज, खरखे, करुणा, याला, निचली जैब नदियाँ, ये सभी नदियाँ अपने जल को फारस की खाड़ी में गिराती हैं। और आरास, सेफीद रूड और एट्रेक नदी जो अपने जल को कैस्पियन सागर में गिराती हैं। आइए अब हम समझते हैं कि ईरान के प्रमुख मरुस्थल कौन-कौन से हैं। तो ईरान के दो सबसे प्रमुख मरुस्थल हैं, पहला है दश्त ए कबीर और दूसरा है दश्त ए लूट। आइए अब हम समझते हैं कि कौन-कौन से ईरान के प्रमुख पर्वत हैं। पहला है एल्ब्रुज पर्वत और दूसरा है जागोस पर्वत। आइए अब हम समझते हैं कि ईरान के सबसे प्रमुख पठार कौन सा है। तो ईरान के सबसे प्रमुख पठार है जिसका नाम है ईरान का पठार। और ईरान का एक सबसे प्रमुख झील है जिसका नाम है उर्मिया झील। आशा करते हैं कि यह सभी टॉपिक आपको समझ में आया होगा। जय हिंद।